Aaj mai apko बहुत ही सिंपल शब्दों में समझाने की कोशिश करूंगा कि Social Learning क्या होती है। देखिए, Social Learning एक ऐसी लर्निंग है जिसके अंदर बच्चे एक दूसरे को एक्टिविटीज़ करते हुए काफ़ी ध्यान से देखते हैं, मतलब ऑब्जर्व करते हैं और फिर उसी एक्टिविटी को खुद करने की कोशिश करते हैं। आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं, बच्चे देखकर सीखते हैं, मतलब यहाँ पर लर्निंग बाय ऑब्जर्वेशन होती है। आपने लर्निंग बाय डूइंग के बारे में सुना होगा। लर्निंग बाय डूइंग में बच्चा किसी भी एक्टिविटी को करके सीखता है, मतलब बच्चा किसी भी एक्टिविटी को पहले खुद करता है और फिर सीख फिर सीखता है। ठीक उसी तरह से होती है learning by observation. Learning by observation में बच्चा किसी भी एक्टिविटी को पहले बड़ी ध्यान से देखता है कि सामने वाला उस एक्टिविटी को कैसे कर रहा है, फिर उस एक्टिविटी को खुद करने की कोशिश करता है और कई बार वो इस एक्टिविटी को करने में कामयाब भी हो जाता है और कई बार कामयाब नहीं हो पाता। देखिए, यहाँ पर मैं जो बार बार एक्टिविटी वर्ड यूज कर रहा हूँ, ये एक्टिविटी एकेडमिक भी हो सकती है, मतलब आपकी पढ़ाई से रिलेटेड भी हो सकती है, और ये एक्टिविटी नॉन एकेडमिक भी हो सकती है, मतलब खेल कूद से रिलेटेड भी हो सकती है। Social Learning एक वाइडर कॉन्सेप्ट है। Social Learning समाज की हर फील्ड में है, लेकिन हम Social Learning को एजुकेशन के संदर्भ में पढ़ेंगे कि Social Learning के ज़रिए हम कैसे बच्चों की लर्निंग को एनहेंस कर सकते हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग ऑफ subject को बढ़ा सकते हैं। देखिए, Social Learning में क्या होता है, जो हमारे टीचर होते हैं वो किसी भी एक्टिविटी को काफ़ी अच्छे तरीके से, काफ़ी अच्छी तरह से बच्चों को डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाते हैं और सभी बच्चे उस डेमोन्स्ट्रेशन को काफ़ी ध्यान से देखते हैं और फिर उस एक्टिविटी को खुद करने की कोशिश करते हैं। देखिए, Social Learning एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। देखिए, हमने पीयर ट्यूटोरिंग के बारे में पढ़ा। पीयर ट्यूटोरिंग में हमने पढ़ा एक बच्चा दूसरे बच्चे को पढ़ाता है या उसे कुछ सिखाता है। कोऑपरेटिव लर्निंग के अंदर हमने पढ़ा, कोऑपरेटिव लर्निंग एक टीचिंग स्ट्रेटजी है जिसके अंदर बच्चे एक टीम के अंदर रहकर काम करते हैं और उस टीम का मेन काम होता है बच्चों की लर्निंग को एनहेंस करना, उनकी अंडरस्टैंडिंग ऑफ subject को इम्प्रूव करना। अब हम Social Learning के बारे में थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। Social learning is learning that take place at a wider scale than individual और group learning through social interaction between peers.
बिल्कुल सही बात है। देखिए, सोशल इंटरेक्शन तो सब में होता है, चाहे वो पीयर ट्यूटोरिंग हो, चाहे वो कोऑपरेटिव लर्निंग स्ट्रेटजीज हो, लेकिन जितना सोशल इंटरेक्शन Social Learning के अंदर होता है, इतना सोशल इंटरेक्शन पीयर्स के बीच में कहीं भी नहीं होता है। It is the process in which individual observe the behaviour of others and its consequences and modify their own behaviour accordingly. देखिए, Social Learning एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर इंडिविजुअल्स दूसरे के बिहेवियर को ऑब्जर्व करते हैं, बड़ी ध्यान से देखते हैं और उसी के अकॉर्डिंग क्या है, अपने बिहेवियर को भी मॉडिफाई करते हैं, अपने बिहेवियर के अंदर भी चेंज लाते हैं, अपने एटीट्यूड के अंदर भी चेंज लाते हैं। An individual social success is based upon the quality of his or her social interaction. देखिए, जैसे कि हम सबको पता है, हम सोशल एनिमल है और हम एक सोसाइटी के अंदर रहते हैं और किसी भी इंडिविजुअल की जो सोशल सक्सेस है वो इसी बात पे डिपेंड करती है कि उसका लोगों के साथ सोशल इंटरेक्शन कैसा है, उसकी क्वालिटी कैसी है। It consider that people learn from one another including such concept as observation learning, imitation and modelling. इसके अंदर ये कहा गया है कि इंसान क्या है, एक दूसरे से ही सीखता है। हो सकता है वो ऑब्जर्वेशन के जरिए सीख रहा हो, हो सकता है वो मॉडलिंग के जरिए सीख रहा हो, हो सकता है वो इमिटेशन के जरिए सीख रहा हो। हर किसी की ज़िंदगी में कुछ रोल मॉडल्स होते हैं, कुछ मॉडल्स होते हैं। अब मन में सवाल आता है, ये मॉडल्स कौन होते हैं और ये रोल मॉडल्स कौन होते हैं। जिस इंडिविजुअल को हम बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करते हैं, फॉलो करते हैं, उसे हम मॉडल बोलते हैं, उसे हम रोल मॉडल बोलते हैं। ये रोल मॉडल कोई भी हो सकते हैं। ये रोल मॉडल हो सकता है हमारे परिवार का कोई सदस्य हो, या हो सकता है टीवी के अंदर हम जो सीरियल देखते हैं, जो फिल्में देखते हैं, उसमें से कोई हो या कोई करैक्टर हो। हो सकता है रोल मॉडल हमारा ही कोई दोस्त हो, हो सकता है रोल मॉडल हमारा ही कोई टीचर हो। एक्चुअली हम करते क्या हैं, जिसे हम बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं उसे हम अपना रोल मॉडल मान लेते हैं और फिर हम उसी के जैसा बनने की कोशिश करते हैं, मतलब उसकी कॉपी करते हैं, मतलब इमिटेशन करते हैं हम यहाँ पर। पहले तो हम क्या करते हैं, उसके बिहेवियर को ढंग से ऑब्जर्व करते हैं, फिर हम देखते हैं वो उसका बिहेवियर कैसा है, फिर हम उसके बिहेवियर की कॉपी करने की कोशिश करते हैं, एक तरीके से हम रिहर्सल करते हैं, फिर हम उसी के अकॉर्डिंग अपने बिहेवियर को मॉडिफाई करते हैं, अपने बिहेवियर को चेंज करते हैं, अनकोड करते हैं।
पढ़ लेते हैं। Social learning requires attention to the person observe, remembering the observe behaviour, the ability to replicate the behaviour and a motivation to act the same way. अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसके अंदर चार पॉइंट लिखे हुए हैं, attention, remembering, replicate and motivation. देखिए कहने के लिए पॉइंट है, लेकिन ये चारों ही क्या है, Social Learning के एलिमेंट्स हैं। अगर आपसे पूछ ले कोई एलिमेंट्स ऑफ Social Learning, तो वो चार एलिमेंट क्या है, अटेंशन, रिमेम्बरिंग, इसको आप रिटेंशन भी बोल सकते हैं। एक है रेप्लिकेट, रेप्लिकेट को आप रिप्रोडक्शन भी बोल सकते हैं। एक है मोटिवेशन। देखिए अटेंशन का मतलब क्या होता है, किसी को काफ़ी केयरफुली वॉच करना, लिसन करना, उसके बारे में सोचना, ठीक है। इसके अंदर मेंटल फोकस होता है, कंसंट्रेशन होता है फुल। सेकंड है रिमेम्बरिंग दी ऑब्जर्व बिहेवियर। देखिए इसके अंदर क्या है, आपकी याद करने की शक्ति देखी जाती है, आप किसी को कितनी ध्यान से देख रहे हैं, फिर उसके अकॉर्डिंग अपने बिहेवियर में कैसे चेंज ला रहे हैं। इसके अंदर थर्ड है the ability to replicate the behaviour, मतलब जो आपने देखा है उसको आप कैसे अपने शरीर के अंदर, अपने अंदर उसका बदलाव ला रहे हैं, रेप्लिकेट कर रहे हैं, मतलब रिपीट कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं उस चीज़ की कितनी ज़्यादा। फिर है a motivation to act the same way. देखिए यहाँ पर मोटिवेशन का मतलब है रीइंफोर्समेंट से और पनिशमेंट से। अगर आप उस बिहेवियर को जो आपने ऑब्जर्व कर रहा है ढंग से कर रहे हैं तो आपको रिवार्ड मिलेगा, अगर आप ढंग से नहीं कर रहे तो आपको पनिशमेंट मिलेगी। Reinforcement plays a important role in learning, बिल्कुल सही बात है। देखिए जो रीइंफोर्समेंट है वो काफ़ी अहम रोल प्ले करता है लर्निंग के अंदर। देखिए चाहे आप पीयर ट्यूटोरिंग पढ़ लीजिए, चाहे आप कोऑपरेटिव लर्निंग पढ़ लीजिए, चाहे आप Social Learning पढ़ लीजिए, सभी का मकसद एक है कि हमें किसी भी तरीके से क्या है बच्चों की लर्निंग को अनहेंस करना है। हमें क्या है किसी भी बच्चे से किसी भी प्रकार की घिन नहीं माननी है, हमें क्या है सबको अपना मानना है। यहाँ पर Social Learning की बात करी गई है, इसके अंदर यह समाज के अंदर जो डिस्क्रिमिनेशन है उसको बिल्कुल ख़त्म करना है और किसी बच्चों की लर्निंग को एनहेंस करना है। बच्चों को जो भी लर्निंग डिफ़िकल्टीज आ रही हैं, जो भी लर्निंग गैप्स हैं, उन सबको ख़त्म करना है। बच्चों को एक अच्छा लर्निंग इन्वायरमेंट प्रोवाइड करना है। मुझे उम्मीद है Social Learning क्या होता है आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर अब भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में अपना डाउट लिखिए, मैं आपका डाउट क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा।